हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाएंगे शक्कर पारे। मैदे के शक्कर पारे तो आपने काफी खाए होंगे, पर आज हम इसको गेहूं के आटे से बनाएंगे और इस पे चाशनी की कोटिंग भी नहीं करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. लेकिन recipe स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। तो अब चलिए टाइम न वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं शक्करपारे बनाना। इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है दो cup आटा। ये नॉर्मल आटा है जो हम रोटी बनाने के लिए रोज यूज करते हैं। साथ में लिया है आधा cup चीनी और आधा cup घी। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं हम गैस की तरफ और चाशनी बना लेते हैं। पैन को मैंने गैस पे रख दिया है। अब इसमें सबसे पहले मैं डालूंगी आधा cup पानी। जितनी हमने शक्कर ली है उतना ही हमें पानी डालना है। अब हम इसको लगातार चलाते हुए चीनी घुलने तक मिक्स करेंगे। ये देखिए, इसमें चीनी पूरी तरह से घुल गई है। हमें इसमें एक या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस चीनी पूरा घुलने तक ही इसको मिक्स करना है। अब मैं इसमें डालूंगी इलायची का पाउडर। ये मैंने तीन चार इलायची को पीस लिया है, उसको हम इसमें मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम को अब मैं बंद कर दूंगी। अब हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। जब तक चाशनी ठंडी होती है हम डो की तैयारी कर लेते हैं। एक मिक्सिंग बाउल में सबसे पहले मैं डालूंगी आटा। ये मैं दो cup डालूंगी। ये दो cup आटा मैंने मिक्सिंग बाउल में डाल दिया है। अब मैं इसमें मिलाऊंगी हाफ cup घी। अब हम आटे में घी को अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरह से रगड़ते हुए हमें आटे और घी को अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए, आटा और घी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। मोयन को चेक करने के लिए हम इस तरह से मुट्ठी बना के देखेंगे। अगर ये मुट्ठी बन जाती है मतलब हमारा मोयन परफेक्ट है। ये जो चाशनी हमने बनाई थी ये भी थोड़ी थोड़ी ठंडी हो गई है। अब हम इसको आटे में मिलाएंगे। हमें एक साथ नहीं मिलाना है, थोड़ा थोड़ा करके ही हमें इसको मिलाना है। इसको हमें थोड़ा थोड़ा करके मिलाना है और इसका एक टाइट डो तैयार करना है।
ये देखिए, ये अच्छा टाइट डो बनके तैयार हो गया है। हमने जितनी चाशनी बनाई थी वो लगभग पूरी लग गई है। अब इस डो को हम पाँच मिनट सेट होने के लिए छोड़ देंगे। लगभग पाँच मिनट हो गए हैं, हम डो को चेक कर लेते हैं। ये डो अच्छे से सेट हो गया है। इसको हम थोड़ा सा मसलेंगे। ये डो सेट हो गया है। अब हम इसको साइड में रखेंगे। इसमें थोड़ा सा एक पेड़ा लेंगे और इस तरह से इसका एक बॉल बनाएंगे। ये देखिए, इस तरह से मैंने इसका बॉल बना लिया है। अब प्लेटफॉर्म में हम थोड़ा सा घी ग्रीस करेंगे और अब इस पेड़े को हम मोटे थिकनेस का बेल लेंगे। ये देखिए, इसको मैंने मोटी थिकनेस का बेल लिया है। अब हम इसको कट कर लेते हैं। कट करने के लिए मैं पिज्जा कटर का यूज कर रही हूँ। आप चाहें तो चाकू से भी इसको काट सकते हैं। ये बहुत ही आसानी से कट जाते हैं। अब ये जो साइड्स निकलेंगे इसको हम दोबारा से डो में मिक्स कर देंगे और दोबारा से रोल बनाकर इसको फिर से कट कर लेंगे। ये देखिए, मैं इस तरह से कट कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े कैसे भी कट इसमें लगा सकते हैं। ये देखिए, इतनी मोटी थिकनेस का मैंने इसको कट किया है। अब मैं इसको प्लेट में रख लूंगी और बाकी बचे हुए आटे के भी इसी तरह से बनाकर कट कर लूंगी। जब तक हम शक्कर पारे को कट कर रहे हैं तब तक हम साथ-साथ तेल को गर्म करना भी रख देते हैं। ये देखिए, सभी शक्कर पारों को मैंने कट कर लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ और इसको डीप फ्राई कर लेते हैं। तेल को हमने पहले ही गर्म करने रख दिया था। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें ये जो हमने शक्कर पारे कट किए थे इसको डालेंगे। इसको हम थोड़ी-थोड़ी दूरी पर डालेंगे। एक बार में हमें बहुत सारे नहीं डालने हैं, जितने एक बार में कढ़ाई में आएंगे उतने ही हम डालेंगे। गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखेंगे और इसको एक बार तल के ऊपर आने देंगे, उसके बाद इसको हम हिलाएंगे। ये देखिए, तल के थोड़े-थोड़े ऊपर आ गए हैं। अब हम इसको हिला लेते हैं। इसको हम धीरे-धीरे टर्न करेंगे। ये देखिए, थोड़े-थोड़े गोल्डन हो गए हैं। इन सभी को हम एक बार टर्न करेंगे और दूसरी साइड से भी इसको अच्छे से तलने देंगे। ये देखिए, दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन हो गए हैं। अब मैं इनको निकाल लूंगी।
और बाकी बचे हुए शक्कर पारे भी हम इसी तरह से तल लेंगे। ये सभी शक्कर पारे तलकर मैंने प्लेट में निकाल लिए हैं। ये देखिए इसमें कितना सुंदर कलर आया है और ये बहुत ही खस्ता बने हैं और ये खाने में भी बहुत टेस्टी हैं। इसी के साथ हमारी शक्कर पारे की recipe कंप्लीट हो गई है। होपफुली आपको ये recipe पसंद आई होगी। अगर आपको ये recipe पसंद आई हो तो आप इसे जरूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में अपने व्यू जरूर शेयर करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई recipe के साथ। Thank you.